हेलो फ्रेंड्स, educationalmandir में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम मुगल साम्राज्य के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ये सभी क्वेश्चन जो हैं वो किसी न किसी एग्जाम में कई बार आए हुए हैं, जैसे कि UP PCS, U RPSC assistant professor, UGC NET आदि कुछ पेपरों में ये क्वेश्चन आते रहते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। औरंगजेब को गुरु गोविंद सिंह का पत्र किस नाम से विख्यात है? इकबालनामा, हफ्त अंजुमन, नुस्खा ए दिलकुशा, जफरनामा। तो जफरनामा के नाम से प्रसिद्ध है। गुरु गोविंद सिंह ने औरंगजेब को जो पत्र लिखा था वो जफरनामा के नाम से प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है, बाबर का संस्मरण फारसी में किसके शासनकाल में अनुदित हुआ? बाबर, हुमायूं, अकबर, शाहजहां। तो अकबर के समय में जो है वो बाबरनामा का फारसी अनुवाद किया गया। यह पाइंदा खां और अब्दुल रहीम खाने खाना द्वारा संपन्न हुआ था। अगला क्वेश्चन है, खजुआ का युद्ध किन के बीच लड़ा गया? दारा, सूजा, सूजा औरंगजेब, औरंगजेब मुराद, मुराद दारा। तो ये लड़ा गया था सूजा और औरंगजेब के मध्य, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, साहेब बुलंद इकबाल की उपाधि प्राप्त की थी दारा शिकोह ने, सूजा ने, औरंगजेब ने, मुराद ने। तो दारा शिकोह को जो है वो शाहजहां ने साहेब बुलंद इकबाल की उपाधि दी थी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सही सुमेलित है? आदाब ए आलमगीरी मिर्जा मोहम्मद कासिम, ये सही सुमेलित नहीं है। आलमगीर नामा साकिब मुस्ताद खां, ये भी सही सुमेलित नहीं है। आलमगीर नामा जो है वो मिर्जा मोहम्मद कासिम का ग्रंथ है। इसके अलावा फुतुआत ए आलमगीरी ईश्वरदास नागर, ये सही सुमेलित है। मासीर ए आलमगीरी औरंगजेब, ये भी जो है वो सही सुमेलित नहीं है। मासीर ए आलमगीरी जो है वो मुस्ताद खां की पुस्तक है। मुस्ताद खां ने जो है मासीर आलमगीरा लिखी, आलमगीरी लिखी थी। तो इसमें जो सही सुमेलित है वो है ऑप्शन सी, फुतुआत ए आलमगीरी। अगला क्वेश्चन है, नल दमयंती की कहानी को फारसी में अनुवाद करने वाला था अब्दुल कादिर बदायूनी, फैजी, अबुल फजल, निजामुद्दीन अहमद। तो फैजी ने जो है वो नल दमयंती की कहानी को फारसी में अनुवाद किया था। इसके अलावा अब्दुल कादिर बदायूनी ने रामायण और महाभारत का अनुवाद किया था और अबुल फजल ने जो है वो पंचतंत्र का फारसी अनुवाद अनवार ए सुहैली नाम से किया था। अगला क्वेश्चन है, निम्न जहांगीर की पत्नियों में कौन राजपूत नहीं थी? करमसी, मल्लिका ए जहां, नूरुनिसा बेगम, शाह बेगम। तो नूरुनिसा बेगम जो है वो राजपूत नहीं थी। इसके अलावा करमसी, मलिकाए जहां और शाह बेगम जो है वो तीनों ही राजपूत पत्नियां थी। नूरुन्निसा बेगम जो है वो मिर्जा गयास बेग की पुत्री थी। अगला क्वेश्चन है, औरंगजेब का तात्कालिक उत्तराधिकारी था बहादुर शाह, फर्रुख सियर, मोहम्मद शाह, जहांदार शाह। तो बहादुर शाह जो है वो औरंगजेब का तात्कालिक उत्तराधिकारी था। औरंगजेब के तीन पुत्रों, पुत्रों में जो उत्तराधिकारी युद्ध हुआ था उसके बाद मुअज्जम ने बहादुर शाह प्रथम के नाम से लाहौर के, लाहौर के निकट जो है वो अपना राज्याभिषेक करवाया था। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध मयूर सिंहासन को कौन भारत से ले गया? नादिर शाह, अहमद शाह अब्दाली, तैमूर, डलहौजी। तो नादिर शाह जो है वो मयूर सिंहासन को अपने साथ ले गया था। नादिर शाह ने मोहम्मद शाह रंगीला के समय तेरह फरवरी सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी को दिल्ली पर आक्रमण किया था और लौटते समय लूट की अन्य सामग्रियों के साथ वह मयूर सिंहासन भी ले गया था। अगला क्वेश्चन है, शाहजहां के दरबार का राजकवि था? सईदाई गिलानी, साहेब, कुदसी, कलीम। तो कलीम जो है वो शाहजहां के दरबार का राजकवि था। अगला क्वेश्चन है, मुगल चित्र शैली के संस्थापक कौन थे? अब्दुल समद तथा मीर सैयद अली, बेहजाद तथा मीर हासम, मीर हासिम, दसवंत तथा बसावन, मंसूर तथा अब्दुल हई। तो अब्दुल समद तथा मीर सैयद अली जो है वो मुगल चित्रशैली के संस्थापक हैं। ईरान से जो है वो हुमायूं अपने साथ भारत लाए थे अब्दुल समद को और मीर सैयद अली को, और इन्होंने जो है वो मुगल चित्रकारी की शुरुआत की थी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन अकबर का समकालीन होते हुए भी आईने अकबरी में उल्लिखित नहीं है? तुलसीदास, सूरदास, रामदास, तानसेन। तो तुलसीदास जो है वो अकबर के समकालीन थे, लेकिन फिर भी आईने अकबरी में इनका कोई उल्लेख नहीं है। अगला क्वेश्चन है, मुगल काल में जमी पाए मुदाए से तात्पर्य है। ऑप्शन ए, प्रति दो वर्ष पर जोती जाने वाली भूमि, पैमाइश की गई भूमि, बंजर भूमि, गल्ला बख्शी के लिए बिना पैमाइश के छोड़ी गई भूमि। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, पैमाइश की गई भूमि। मुगल काल में पैमाइश की गई भूमि को ही जमी पायु मुदाय कहा जाता था और भूमि पैमाइश पर लगने वाले कर को जो है वो जाविताना कहते थे। अगला क्वेश्चन है, माल शब्द मुगल काल में किस अर्थ में प्रयुक्त होता था? भेंट, कर संग्राहक को मिलने वाला अनुलाभ, चराई कर, उपज कर। तो उपज कर जो है वो इसका राइट आंसर है। माल जो है वो मुगल काल में उपज कर अर्थात भू राजस्व के लिए प्रयुक्त होता था।
अगला क्वेश्चन है, विलियम हॉकिंस के विषय में निम्न कथनों में कौन असत्य है? ऑप्शन ए, वह तुर्की भाषा नहीं बोल सकता था, यह कथन असत्य है। विलियम हॉकिंस जो है वो तुर्की और जो है फारसी का अच्छा जानकार था। ऑप्शन बी, आगरा में जहांगीर के दरबार में राजा जेम्स प्रथम के सम्राट अकबर को लिखे पत्र के साथ पहुंचा, ये सही कथन है। ऑप्शन सी, उसके पोत का नाम हेक्टर था, ये भी सही है। निकट पूर्व का उसे बहुत अधिक अनुभव था, ये भी सही है। तो जो सही नहीं है वो है ऑप्शन ए। तो आज की वीडियो में बस इतने ही, और क्वेश्चन जो है हम नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। धन्यवाद।